Dear students, welcome to GATE Academy. ये वीडियो बेसिकली कि आप अगर GATE ACADEMY का PRATIGYA Batch ज्वाइन करना चाहते हैं या और कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं ईएमआई ऑप्शंस में, सो आपको कैसे करना है, वेबसाइट में कहाँ जाके क्या चेक करना है, सो ये डिटेल डिस्क्रिप्शन इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोगों को पता ही होगा PRATIGYA Batch के बारे में, हर जगह PRATIGYA Batch की ही बातें चल रही है। तो बेसिकली एक बहुत ही डिफरेंट और बेस्ट टाइप का कोर्स लॉन्च करने की कोशिश की है, जिसमें कि लाइव क्लासेस भी चलते रहेंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा, जिससे कि आप अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग चॉइस ऑफ सब्जेक्ट जो पहले पढ़ना चाहे वो पहले पढ़ सकते हैं, अपने टाइम का यूटिलाइजेशन कर सकते हैं कि सर लाइव क्लास तो चलेगी, हम बाकी टाइम में क्या करें, तो आप वो कर सकते हैं। प्लस बहुत सारे एडिशनल चीजें, डीपीपी की शीट्स आपको मिलेगी, वीकली टेस्ट आपके कंडक्ट कराए जाएँगे, आपके एचओडीज और एक्सपर्ट फैकल्टीज से वीकली गाइडेंस आपको मिलेगी। बहुत एक बेस्ट वे में सोच के आप लोगों के लिए प्लान किया गया है। एंड 23 या 24 जो भी गेट को आप टारगेट कर रहे हैं, PRATIGYA Batch में be the best option for you. So अब आ, मैं PRATIGYA Batch के बारे में ज्यादा ना बात करते हुए PRATIGYA Batch को ईएमआई ऑप्शंस में कैसे लेना है उस पे फोकस करता हूं। तो सबसे पहले आप GATE ACADEMY की वेबसाइट में आ जाएंगे, gateacademy.co.in, ठीक है। सो gateacademy.co.in, सो मैं यहां पे लिख लेता हूं www.gateacademy, gateacademy.co.in। तो आप जब ये वेबसाइट ओपन करेंगे तो ऐसा कुछ आपको यहां पे दिखेगा, ठीक है। सो www.gateacademy.co.in। अब PRATIGYA Batch में कहां से जाना है, तो उसके लिए बहुत सारे ऑप्शंस है, जैसे कि ये देखिए, ये आपका PRATIGYA Batch है, ये इमेज है, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आप PRATIGYA Batch में जा सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन ये आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे ये जो बटन है प्रतिज्ञा फॉर गेट, इसको आप क्लिक करेंगे सो आप यहाँ पे जा सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन, एक थर्ड ऑप्शन और है जिसमें कि आप बाकी एग्जाम्स को भी चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए बाकी जो बहुत सारे एग्जाम्स जो GATE ACADEMY में अवेलेबल है, बहुत सारे कोर्सेज बैचेस जो अवेलेबल हैं, तो यहाँ पे आपका जो है गेट प्रतिज्ञा, यहाँ से भी आप जा सकते हैं। कहीं से भी आप जाएंगे तो आपको सबसे पहले आपकी ब्रांच पूछेगा। सो लेट अस से कि मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन को सेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे दो ऑप्शंस आते हैं, गेट 23 या गेट 24।
तो आप जो कोर्स लेंगे वो कब तक वैलिड रहेगा, GATE 23 तक या GATE 24 तक, ये दो डिफरेंस है, दैट्स इट। बाकी जो अभी 23 तक क्लासेस जो इसमें चलेंगी वो इसमें भी चलेंगी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि 24 वाले सोचेंगे कि मेरे को ज्यादा पढ़ना है तो सर मैं 23 लूं क्या, नहीं, आपको सब कुछ मिलेगा। आगे भी क्लासेस कुछ होंगी वो भी एड ऑन होता जाएगा। तो अगर आप 24 में आपका मेन अगर GATE exam होने वाला है तो आप बिल्कुल 24 GATE exam वाला ही बैच ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। प्राइस आप देखेंगे तो 20,000 आपको सब जगह दिख रहा है, that is inclusive of GST। तो 16,950 GATE के फुल कोर्स के लिए with all the full features, DPP, weekly test, guidance, live classes, recorded library, so everything you will get only in this 20,000 including GST, 16,950। That also we are talking about कि अब EMI options में अगर आपको चूज करना है तो let us से कि मैंने आ, सबसे पहले देखिए कि आपको वेबसाइट में लॉगिन करना है। तो ये जैसे मी दिखा रहा है क्योंकि मैंने लॉगिन किया हुआ है, आपको वहां पे लॉगिन लिखा हुआ दिखा सकते हैं। तो आपको लॉगिन क्रिएट करना है, सिंपल है। जैसे कि आप जीमेल में जाते हैं तो पहले अपना साइन अप करते हैं, उसके बाद उसको यूज करते हैं, वैसे ही वेबसाइट है, आपको अपना रजिस्ट्रेशन साइन अप करना है पहले, और साइन अप करने के बाद आप लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद जो भी आपको प्रोडक्ट यहां से लेना है वो आप ले सकते हैं, जो भी बैच आप ज्वाइन करना चाहें वो आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं। सो ये मैंने लॉगिन कर दिया, इसलिए मुझे मी दिखा रहा है यहाँ पे। सो ये let us से कि मैंने ऐड टू कार्ट कर दिया, तो ये मैंने ऐड टू कार्ट कर दिया। सो ये आपका ऐड टू कार्ट, ये ऐड टू कार्ट हो गया। तो ये बता रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग का GATE 2023 PRATIGYA प्रोडक्ट है, उसका डिस्काउंट है, और आप यहाँ पे कंटिन्यू टू चेकआउट कर सकते हैं। तो आपने यहाँ पे कंटिन्यू टू चेकआउट किया। तो पहले जब आप लॉगिन बनाएंगे, साइन अप करेंगे, तो आपसे एड्रेस पूछ लेगा। तो मैंने जस्ट रैंडमली एक डमी एड्रेस बना दिया था आपको शो करने के लिए, तो यहाँ पे फिल किया हुआ है। सो ये आपको टिक करना है, I agree to purchase with terms and condition, and then and then यहाँ पे आप कंटिन्यू टू पे करेंगे। ये आप कंटिन्यू टू पे करेंगे। तो आप जब कंटिन्यू टू पे करेंगे तो आपको यहाँ पे लेके जाएगा पेमेंट गेटवे में, जिसमें वो 20,000 आपसे लेगा इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी, ठीक है। This is inclusive of GST. तो अब अगर आपको ईएमआई में जाना है तो ईएमआई में तीन ऑप्शन होते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और कार्डलेस ईएमआई। कार्डलेस ईएमआई एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। जेस्ट मनी की एक वेबसाइट होती है, वहां पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है और वहां पे आपको आपकी लिमिट पता चल जाएगी कि आप जेस्ट मनी के थ्रू किसी भी वेबसाइट में जाके कितने थाउजेंड तक का टोटल परचेज कर सकते हैं, जिसको आप ईएमआई में पे बैक करोगे।
जेस्ट मनी मैं आपको बता दूँ कि मैं स्टार्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि उसमें कुछ भी एक्स्ट्रा चार्जेस इंटरेस्ट के नाम पे आपको नहीं लगते हैं। तो आप जेस्ट मनी में जाएँगे तो आपके लिए सबसे बेस्ट है, कुछ भी आपको एक्स्ट्रा मनी नहीं लगेगा। क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड में नॉमिनल सी एक्स्ट्रा फ़ीस आपको लग सकती है, वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँगा। लेट से कि मैं क्रेडिट कार्ड में जाता हूँ और लेट से कि मैंने एक्सिस बैंक का चूज़ किया तो ये आपको प्लान आ जाएगा कि आप थ्री मंथ्स का भी ले सकते हैं, सिक्स मंथ का भी ले सकते हैं, नाइन मंथ, ट्वेल्व मंथ आप और भी ले सकते हो, एटीन मंथ, ट्वेंटी फोर मंथ, इतना ज्यादा की नीड नहीं पड़ेगी, इतना बिग अमाउंट नहीं है, वैसे भी बहुत ही मिनिमम प्राइस पे है ये बैच। तो आप अगर थ्री मंथ्स का भी लेंगे तो देखिए four hundred and thirty five rupees ही आपके जस्ट एडिशनल लगेंगे, दैट इज नथिंग. आप थ्री मंथ्स में डिवाइड करेंगे तो एक महीने में आपका वन फिफ्टी रुपीज भी आपका नहीं लगा मान के चलिए। तो इस वे में आप देख सकते हैं कि आप three month, six month, nine month या जितने भी मंथ्स का आप लेना चाहें, जो भी बैंक का आप लेना चाहे वो ले सकते हैं, ठीक है। ये एक्सिस बैंक का था, वैसे ही ये देखिए सारे बैंक के ऑप्शन है आपके पास, ICICI bank, State Bank of India. So काफी लोगों का रहता था कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो वो भी आपको यहाँ पे अब इंक्लूड होता हुआ दिख रहा है। So State Bank of India भी है, आरबीएल, सिटी बैंक, कोटक महिंद्रा, जो भी लिस्ट आप देखेंगे ये सब आपको यहाँ पे ऑप्शंस में मिल जाएगा। ये सब आपका कौन सा वाले हैं, क्रेडिट कार्ड के ईएमआई ऑप्शंस हैं। डेबिट कार्ड जो कि आपको बहुत ही कम जगह दिखते हैं वो भी आपको हमारे यहाँ दिखेंगे, वो भी जो तीन मेजर बैंक है एचडीएफसी, एक्सिस और आईसीआईसीआई, तो इसमें आपको डेबिट कार्ड में भी मिलेगा। जैसे कि एक्सिस बैंक में अगेन आप देखिए ये डेबिट कार्ड में भी आपको three month, six month, nine month, twelve month सारे ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं। तो आप अगर देखोगे कुल मिला के तो आपको ईएमआई में क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और ये कार्डलेस, कार्डलेस के लिए आपको जेस्ट मनी जो है, ये आपका जेस्ट मनी जो है आ, उस पर आप जा सकते हैं। तो जेस्ट मनी की वेबसाइट में आप जाएँगे तो आपको वहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएँगे। याद रखिएगा जेस्ट मनी में जो आप it is not actually a loan, it is you can say EMI options only, तो आप उन्हीं के नाम पे लीजिएगा जो ऑलरेडी सैलरीड है या उनका कुछ बिजनेस चल रहा है, ताकि आप अगर स्टूडेंट अपने खुद के नंबर पे लेंगे तो ऑब्वियसली आपको वैलिड नहीं दिखाएगा। सो, ये एक तरीके का ऑप्शन, ईएमआई ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपकी कुछ क्रेडिट की हिस्ट्री होगी, आप सैलरीड है या बिजनेसमैन, मींस आप अपने गार्जियंस के नाम पे ही ले सकते हैं उसको, ठीक है। और अगर कोई ऑलरेडी वर्किंग है और वो भी GATE exam के लिए तैयारी कर रहा है, ऑलरेडी वर्किंग है, तो यस उनके लिए भी पॉसिबिलिटी वहाँ पे हो सकती है। बाकी बहुत सारे पेमेंट ऑप्शंस और हैं, वॉलेट्स हैं बहुत सारे, Airtel money, Freecharge, Paytm later, UPI wallet, HDFC, PayZapp, बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, यूपीआई ऑप्शंस, पेटीएम, गूगल पे। तो आप देखेंगे तो एन नंबर ऑफ ऑप्शंस है, स्पेशली ईएमआई पे फोकस मैं करने वाला था। तो ये सारे ऑप्शंस है, आप अपना जो भी अवेलेबल ऑप्शंस है, आप उनको सेलेक्ट करके आगे प्रोसीड करके कर सकते हैं। तो इन शॉर्ट मैंने आपको बैच की डिटेल्स भी बता दी, ईएमआई ऑप्शंस भी आपको यहाँ पे शो कर दिए। ये सारे ईएमआई ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, ठीक है। सो बिल्कुल आप इस चीज का बेनिफिट लीजिए और फिर मिलते हैं आपसे PRATIGYA Batch में। Thank you.